नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। मणिपुर में जातीय हिंसा थमने का नाम नहीं ले रही है। सूबे के कांगपोकपी में कुछ दिनों पहले बिना किसी उकसावे के हुई गोलीबारी का आरोप लगाते हुए हजारों कुकी महिलाओं ने सोमवार को विरोध प्रदर्शन किया है। प्रदर्शनकारी महिलाओं ने कांगपोकपी जिले में राष्ट्रीय राजमार्ग दो पर एकत्र होकर पुलिस के खिलाफ नारेबाजी की। गत 16 अक्टूबर को रात की ड्यूटी पर तैनात कुकी महिलाओं पर कथित तौर पर फायरिंग की गई थी। इसी के विरोध में महिलाएं प्रदर्शन कर न्याय की मांग कर रही थी। क्योंकि आदिवासी समूह ने एक बयान में बताया कि 16 अक्टूबर की शाम लगभग सात बजे तेज रफ्तार कार में राष्ट्रीय राजमार्ग दो पर दीमापुर की ओर जा रहे कुछ हथियारबंद बदमाशों ने रात में कांगपोकपी बाजार में ड्यूटी पर तैनात कुकी महिलाओं पर कई राउंड गोलियां चलाई। इसके बाद वे मौके से फरार होने में सफल रहे। घटना के करीब एक हफ्ते भर बीत जाने के बाद भी किसी की गिरफ्तारी नहीं हो सकी है। इसके बाद महिलाओं ने विरोध प्रदर्शन किया है। इस बीच कांगपोकपी टाउन कमेटी ने विभिन्न सोशल मीडिया प्लेटफॉर्मों पर एक नोटिस जारी किया, जिसमें फायरिंग करने वालों से 20 अक्टूबर को या उससे पहले स्वेच्छा से कांगपोकपी टाउन कमेटी के सामने आत्मसमर्पण करने का आग्रह किया था। हालांकि अभी तक किसी ने भी अपने हमले की जिम्मेदारी नहीं ली है। गोलीबारी की इस घटना के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रही प्रदर्शनकारियों ने कहा, हमें गोलीबारी नहीं चाहिए, हमें अलग प्रशासन चाहिए। प्रदर्शनकारियों ने जो तख्तियां ली थी उस पर लिखा था, आइए हम कुकी जॉलैंड में शांति से रहें।